कहानी की शुरुआत होती है साइबेरिया के कैंप में, जहां सैकड़ों जर्मन लोगों को बंदी बनाकर रखा गया था। हालांकि वहां सुरक्षा के लिए कोई गार्ड्स नहीं थे, पर फिर भी कोई यहां से भागने की जुर्रत नहीं करता था। असल में अगर कोई भाग भी निकला तो वो आर्कटिक सर्कल की हड्डियां जमा देने वाली ठंड में कुछ दिन से ज्यादा जिंदा नहीं रह पाएगा। पर वहां एक सिपाही था जो किसी भी तरह से छूटकर अपनी पत्नी और बेटे के पास वापस लौटना चाहता था। उसका नाम था क्लेमेंट्स फरेल और एक दिन उसे भागने का मौका मिल ही गया। रात को वो चुपके से कोयले की गाड़ी में चढ़ गया और जब गाड़ी चली तो वह सितारों से भरा आसमान देखकर बेहद खुश हुआ। पर अचानक गाड़ी बीच में ही रुक गई और क्लेमेंट्स ने चुपके से बाहर निकलकर देखा। तभी एक सोवियत सिपाही ने उसे देख लिया और उसे पकड़कर एक सुअर में कैद कर दिया। ऊपर से जोरदार बरसात शुरू हो गई, पर इसके बावजूद भी क्लेमेंट्स पूरे तीन दिन तक बिना खाए पिए वहीं डटा रहा। इसके बाद जेल के गार्डन ने उसे रिहा करके कहा, तुम्हारे साथी तुम्हारा इंतजार कर रहे हैं। आखिरकार जब क्लेमेंट्स सुरंग में पहुंचा तो उसने देखा कि उसके साथी बहुत गुस्से में थे और वह हाथों में हथियार लिए उसका इंतजार कर रहे थे। असल में क्लेमेंट्स के भागने की वजह से उन सभी को तीन दिन तक भूखा रखा गया था। तभी अचानक उन्होंने क्लेमेंट्स पर हमला कर दिया और उसे कुत्तों की तरह पीटा। बुरी तरह से जख्मी होने की वजह से उसे कैंप के डॉक्टर के पास ले जाया गया। वो डॉक्टर भी यहाँ बंदी था और वो क्लेमेंट्स की भागने की हिम्मत देखकर काफी प्रभावित हुआ। तब क्लेमेंट्स ने डॉक्टर से मदद मांगते हुए कहा कि वो एक बार फिर से ही यहाँ से भागना चाहता है। डॉक्टर ने उसे समझाया कि आर्कटिक सर्कल से भागना नामुमकिन है। आज तक जिसने भी भागने की कोशिश की वो सभी मारे गए। और पर डॉक्टर ने उसे एक राज बताया, जो लोग यहाँ से भागेंगे नहीं वो भी अंत में मारे ही जाएंगे। असल में वहां मौजूद सारे कैदी रोज लेड नाम की एक मेटल की खानों में खुदाई करते हैं और लेड धीरे धीरे हवा से उनके शरीर में जा रही है, जिस वजह से आज नहीं तो कल उन सब का मरना तय है। इसलिए डॉक्टर ने उसे सलाह दी कि उसे भागकर अपनी किस्मत आजमा ही लेनी चाहिए। फिर डॉक्टर ने अपने सारे गर्म कपड़े और जूते निकाले और क्लेमेंट्स को बताया कि रेलवे लाइंस पर जगह जगह पर खाना छुपा कर रखा गया है। ऊपर से उसने क्लेमेंट्स को एक बंदूक भी दी। असल में डॉक्टर ने ये सारी तैयारियां खुद भागने के लिए की थी, मगर एक महीने पहले उसे पता चला कि उसे कैंसर है और अगर वो भाग भी गया तो एक महीने से ज्यादा जीने वाला नहीं है। खैर, डॉक्टर ने क्लेमेंट्स को अपना लंच बॉक्स देकर कहा कि अगर तुम सफल हो जाओगे तो मेरे परिवार को मेरी मौत की खबर दे देना। इसके बाद क्लेमेंट्स रात को एक बार फिर से भाग निकला। अगली सुबह वार्डन को खबर मिली कि क्लेमेंट्स भाग गया, तो वो डॉक्टर से पूछताछ करने आया, मगर तब तक डॉक्टर अपनी जान कुर्बान कर चुका था। उधर क्लेमेंट्स पूरे जोश के साथ बर्फ और तेज हवा का सामना करते हुए आगे बढ़ रहा था। इधर वार्डन ने क्लेमेंट्स को ढूंढने के लिए कई फौजियों को ढूंढा, लेकिन कई दिन तक ढूंढने के बाद भी उन्हें क्लेमेंट्स का कोई सुराग नहीं मिला। सबको लगा कि वो बर्फ में जमकर मर गया होगा, पर वार्डन को यकीन था कि वो जिंदा है, इसलिए उसे तलाश जारी रखने का हुक्म दिया। भागने के नौ दिन बाद क्लेमेंट्स को अचानक अपने पीछे स्लेज भागता हुआ दिखाई दिया। क्लेमेंट्स भी तुरंत भागने लगा, पर जल्द ही स्लेज उस तक पहुंच गया और क्लेमेंट्स को रौंदता हुआ निकल गया। अचानक क्लेमेंट्स की आंख खुली तो उसने देखा कि वो एकदम ठीक ठाक था।
असल में ये पूरी घटना उसके मन का वहम थी। उसके चारों ओर सफेद बर्फ की चादर थी और खाना भी खत्म हो चुका था। उसका दिल डूबने लगा और उसने भगवान से कोई चमत्कार करने को कहा, पर आर्कटिक सर्कल में दूर दूर तक के बर्फ के सिवा और कुछ नहीं था। अब उसके पास कोई चारा नहीं था, इसलिए वह कुछ दिन तक जैसे तैसे आगे बढ़ता रहा। आखिरकार उसके शरीर ने जवाब दे दिया और वो भूख की वजह से बेहोश हो गया। कुछ समय बाद उसकी आंख खुली और उसने एक अजीब सी आवाज सुनी। तभी उसकी नजर एक सील पर पड़ी और उसकी आंखें चमक उठी। उसने तुरंत अपनी बंदूक निकाली और कांपते हुए हाथों से सील पर गोलियां चला दी, पर बदकिस्मती से उसका एक भी निशाना नहीं लगा। सील भागने लगी तो क्लेमेंट्स उसके पीछे दौड़ा, पर अचानक वो बर्फीली पानी में घुस गई। खैर उसने ज्यादा न सोचते हुए गोली चलाई और आखिरकार सील को मारने में कामयाब रहा। खाना खाने के बाद उसने अपने पैरों पर पट्टियां बांध ली ताकि ठंड से उसे थोड़ी राहत मिल सके। थोड़े आराम के बाद क्लेमेंट्स फिर से अपने सफर पर निकल पड़ा। अपने अकेलेपन और इतने लंबे सफर में उस, उसका दिमागी संतुलन आसानी से बिगड़ सकता था, इसलिए वो लगातार खुद से बातचीत करता रहा। साथ ही वह थोड़ा चलने के बाद कंपास से अपनी दिशा देखता था ताकि वह यह गुम न हो जाए। इसी तरह कई दिन चलने के बाद उसे बर्फ के बीचों बीच एक पेड़ दिखाई दिया। उसे देखकर क्लेमेंस खुशी से पागल हो गया और भागकर उसे पेड़ को गले लगा लिया। असल में इस पेड़ का मतलब था कि दो महीने तक लगातार चलने के बाद आखिरकार वो आर्कटिक सर्कल से बाहर आ गया था। दूसरी ओर जेल के वार्डन ने अब भी हार नहीं मानी और 500 किलोमीटर की एरिया की तलाशी ले, लेने का हुक्म दिया। उधर क्लेमेंट्स जंगल तक पहुंच गया था, पर अचानक वहां बर्फीला तूफान शुरू हो गया। यह तूफान इतना भयानक था कि बड़े बड़े पेड़ भी उखड़ कर गिर गए थे। जैसे ही क्लेमेंट्स उठा तो अचानक एक बड़ा सा पेड़ उसके ऊपर गिर पड़ा। खुदकिस्मती से सेम जॉन और मैटन नाम के दो आदमी जो वहां सोने की खोज में आए थे, उन्होंने क्लेमेंट्स की जान बचाई और फिर वह तीनों इकट्ठे आगे बढ़ने लगे। धीरे धीरे मौसम ठीक होने लगा और उन तीनों ने जुगाड़ से एक कश्ती बनाकर नदी पार करने का फैसला किया। तीनों ने एक दूसरे को अपने जीवन की कहानियां सुनाई, पर कुछ ही देर में नदी का बहाव तेज ज्यादा हो गया, जिससे क्लेमेंट्स और मैटन कश्ती को संभाल नहीं पाए। अचानक सैम जॉन का बैलेंस बिगड़ा और वो नदी में गिर पड़ा। सैम जॉन डूबने ही वाला था कि क्लेमेंट्स ने अपनी जान की परवाह न करते हुए तुरंत नदी में डुबकी लगा दी। काफी मुश्किलों के बाद वह सेम जॉन को किनारे तक ले आया। उधर मैटन उन्हें बीच में ही छोड़कर अकेला ही आगे बढ़ गया। जब वो अपनी झोपड़ी में पहुंचा तो उसने सोचा कि सेम जॉन तो नदी में मर ही गया होगा, इसीलिए उसने सेम जॉन का सोना और बाकी कीमती चीजें चुरा ली। लेकिन फिर कुछ ही पलों में सैम जॉन और क्लेमेंट भी वहां आ पहुंचे। मैटन के धोखे से सैम जॉन को बहुत गुस्सा आया, इसलिए उसने गोली चलाकर मैटन की जान ले ली। इसके बाद सैम जॉन और क्लेमेंट्स ने अपना सामान बांधा और एक बार फिर से सफर पर निकल पड़ा। खैर जल्द ही सर्दी का मौसम शुरू हो गया और आगे और भी मुश्किल था। तब क्लेमेंट्स ने सैम जॉन का बैग लेकर उसका बोझ कम करने की कोशिश की, मगर सैम जॉन को लगा कि क्लेमेंट्स उसका सोना चुराना चाहता है, इसलिए उसने अपने बैग से क्लेमेंट्स पर हमला कर दिया। इस वजह से क्लेमेंट्स बेहोश हो गया और जब उसकी आंख खुली तो उसने देखा कि भेड़ियों का एक झुंड दौड़ता हुआ उसकी तरफ आ रहा था। क्लेमेंट्स तुरंत एक पेड़ पर चढ़ने लगा पर भूखे भेड़िए ने उसके पैंट से उसके नीचे खींच रहे थे। बहुत कोशिशों के बावजूद वह, वह छोटा सा पेड़ ही नीचे गिर गया और अब क्लेमेंट्स की मौत उसके सामने खड़ी थी। तभी अचानक गोलियां चलने की जोरदार आवाज आई, जिसमें सभी भेड़िए मारे गए। असल में इस इलाके के चरवाहों ने क्लेमेंट्स की जान बचाई थी। वो क्लेमेंट्स को उठाकर अपने गांव ले गए, जहां कई चरवाहों ने उसका इलाज किया। उनकी मदद से क्लेमेंट्स का शरीर जल्द ही एकदम ठीक हो गया और इतने समय बाद लोगों से मिलने पर उसे बहुत खुशी हो रही थी। कई चरवाहों से उसकी दोस्ती हो गई, पर जल्द ही जल्द जेल के वार्डन का भेजा हुआ नोटिस वहां भी पहुंच गया, जिसके मुताबिक जो भी क्लेमेंट्स को पनाह देगा वह जान से हाथ धो बैठेगा। इसलिए मजबूरन क्लेमेंट्स को वहां से निकलना पड़ा। जाने से पहले चरवाहों ने उसे काफी सारा खाना और एक शिकारी कुत्ता तोहफे में दिया। अब घर लौटने के इस सफर में उसका एक साथी भी था, इसलिए क्लेमेंट्स को अकेला महसूस नहीं हुआ। इसी तरह वह दोनों लोग एक साल तक आगे बढ़ते रहे। एक दिन वो एक लकड़ी की मिल के पास पहुंचे, जहां क्लेमेंट्स का एक कुत्ता खाने की खोज में भागा, पर कुछ कर्मचारियों ने उसे भगा दिया। तब क्लेमेंट्स आगे आया तो कर्मचारियों ने उसे पहचान लिया और फिर मिल के मालिकों ने उसे खाना खिलाया। इसके बाद उन्होंने क्लेमेंट्स को जर्मनी की ट्रेन पर बैठा दिया। अब वो जल्द ही घर पहुंचने वाला था, इसलिए क्लेमेंट्स के चेहरे पर बड़ी मुस्कान थी। मगर वो ये नहीं जानता था कि मिल के मालिक ने उसकी खबर पुलिस को दे दी थी और जेल वार्डन अपने सिपाहियों के साथ ट्रेन स्टेशन पर उसका इंतजार कर रहा था। खुदकिस्मती से क्लेमेंट्स ने पहले ही सिपाहियों को स्टेशन पर देख लिया, इसलिए वह मौका देखकर भाग निकला। मगर फिर कुछ ही पलों में जेल के वार्डन ने उसे रंगे हाथ पकड़ लिया। अब क्लेमेंट्स की सारी उम्मीदें खत्म हो चुकी, पर अचानक क्लेमेंट्स के शिकारी कुत्ते ने वार्डन पर हमला करके उसे बुरी तरह से काट लिया। अपने कुत्ते की वफादारी की बदौलत क्लेमेंट्स को भागने का एक और मौका मिल गया, पर तभी उसे गोलियों की आवाज सुनाई दी और वो समझ गया कि वार्डन ने उसके कुत्ते को मार दिया। मगर क्लेमेंट्स उसकी मौत का शोक भी नहीं मना पाया और लगातार भागता रहा। मौका देखकर वह एक पुल पर चढ़ा और नीचे से गुजर रही ट्रेन पर कूद गया। आज एक बार फिर से वह बाल बाल बच निकला था। इसके बाद लगातार वह अपने रास्ते पर आगे बढ़ता रहा। इसी तरह काफी समय बीतता और साल उन्नीस सौ बावन आ गया, जब क्लेमेंट्स के पास ना तो पैसे की फूटी कौड़ी थी और ना ही खाने को दाना। वो एक मेले में घूम रहा था, जहां उसकी नजर लजीज खाने पर पड़ी, मगर दुकानदार ने उसे धुतकार कर भगा दिया। चलते चलते वह पैनकेक्स के एक ठेले पर आया, जहां दो लड़कियों ने उसका स्वागत किया, मगर उसके पास पैसे नहीं थे, इसीलिए वह खुद ही निराश होकर आगे बढ़ गया। और मगर एक नेक दिल लड़की को उस पर तरस आ गया और उसने पैनकेक का एक टुकड़ा तोड़कर एक बच्चे के हाथ क्लेमेंट्स को दिया। पहले तो क्लेमेंट्स हिचका, पर फिर उसने पैनकेक लेकर खा ही लिया। खैर तभी एक यहूदी आदमी ने सब कुछ देख लिया। इधर क्लेमेंट्स चलते चलते एक चर्च में पहुंचा और उसने हाथ जोड़कर भगवान से प्रार्थना की कि वो यहूदी आदमी भी उसके पीछे यहाँ तक आ पहुंचा।
पर उसने क्लेमेंट्स को पुलिस के हवाले नहीं किया। असल में वो भी कुछ समय पहले एक बार प्रिजनर रह चुका था, इसलिए वो क्लेमेंट्स की हालत समझ सकता था। वो क्लेमेंट्स को अपने घर ले आया, जहां क्लेमेंट्स नहा धोकर अपने पुराने रूप में वापस आ गया। यहूदी आदमी ने उसे एक पासपोर्ट और कुछ कागज भी दिए, जिसे क्लेमेंट्स का दिल भर आया। आखिरकार पासपोर्ट लेकर क्लेमेंट्स सोवियत सरहद के पास पहुंचा और फिर थोड़ी पूछताछ के बाद उसे जाने दिया गया। क्लेमेंट्स को इतनी खुशी हुई कि उसे जानबूझकर अपनी हंसी रोकनी पड़ी। आखिरकार अब वो आज़ाद हो ही गया था, मगर जैसे ही वो सुआ पुल के बीच पहुंचा तो उसके चेहरे पर चमचमाती रोशनी आई और तभी उसके सामने जेल का वार्डन आ गया। उसे देखकर क्लेमेंट्स के होश उड़ गए और उसने पीछे मुड़कर देखा कि वह अब भी सोवियत जमीन पर ही था, जिसका मतलब यह था कि वार्डन अब भी उसे गिरफ्तार कर सकता है। अब क्लेमेंट्स का दिल डूब गया, क्योंकि उसकी इतनी सालों की कड़ी मेहनत के बाद अब आज़ाद होने की चाहत मिट्टी में मिल रही थी। पर अचानक उसने देखा कि वार्डन उसके रास्ते से हट गया। क्लेमेंट्स को अपनी आंखों पर विश्वास नहीं हुआ, मगर वह धीरे धीरे आगे बढ़ा। असल में क्लेमेंट्स की जिंदा रहने की चाहत और सात साल का दर्दनाक सफर तय करके यहां तक पहुंचने के जज्बे ने वार्डन का दिल जीत लिया था। इसीलिए वार्डन ने क्लेमेंट्स को जाने दिया। मगर एक फौजी होने के नाते वह जीत गया था, क्योंकि वह आज अगर वह चाहता तो क्लेमेंट्स को गिरफ्तार करके उसका खेल खत्म कर सकता था। आखिरकार क्लेमेंट्स सरहद पार करके अपने घर पहुंच गया, जहां उसकी पत्नी और बेटे चर्च के लिए निकल रहे थे। तभी क्लेमेंट्स भी उनके पीछे पीछे गया और चर्च में उसकी बेटी ने उसे पहचान लिया और फिर वो दौड़कर अपने पिता से लिपट गई। आपके हिसाब से वार्डन ने सही किया या उसने अपने देश से गद्दारी की? कमेंट्स में जरूर बताना। मिलते हैं अगले वीडियो में। तो दोस्तों, अगर जो हमारी वीडियो पसंद आई हो तो हमारी वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। इसी के साथ नेक्स्ट वीडियो मिलेंगे। जय हिंद, वंदे मातरम।